तो ओके गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है garena smart 3.0 emulator में free fire OB40 update को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको जो है स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आप जो है garena smart emulator में free fire OB40 को कैसे सेटअप कर सकते हो। तो चलिए फिर टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जो अपने पीसी में garena smart emulator को डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक जो है मैं आपको पिन कमेंट में दे दूंगा, आप जो वहां से जाकर के इसे डाउनलोड कर सकते हो। एंड डाउनलोड कर लेने के बाद अब आपको सिंपली इस पर राइट क्लिक करना है एंड रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पर जो है ये कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होके आएगा, तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद यहाँ पर ये फाइल लोकेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो ये जो है बाय डिफॉल्ट आपके लोकल ड्राइव सी में इंस्टॉल होगा। एंड अगर आप इसे और किसी ड्राइव में इंस्टॉल करना चाहते हो तो आप जो है यहाँ से फाइल लोकेशन चेंज कर लेंगे। देन फाइल लोकेशन सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पर फिर से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो है ये garena smart emulator install होने लग जाएगा। तो आपको जो है यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है, एक से दो मिनट लगेंगे इसको इंस्टॉल होने में। तो आपको जो इसको इंस्टॉल होने देना है। एंड जैसे ये इंस्टॉल हो जाएगा तो यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर जो है ये इसका एक शॉर्टकट आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर फिनिश पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो है ये emulator ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो है ये garena smart emulator ओपन हो चुका है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो है ये कुछ इस प्रकार का इसका इंटरफेस देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर हम इसके एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो हमें जो इसमें ये एंड्रॉइड फोर पॉइंट वर्जन देखने को मिल जाता है। तो अब बात कर लेते हैं कि आपको जो इसमें free fire गेम को कैसे इंस्टॉल करना है। तो आपको जो है free fire गेम को इंस्टॉल करने के लिए क्या करना है कि आपको जो है यहाँ से emulator को पहले क्लोज कर देना है।
तो आपको क्या करना है कि मैं आपको जो है ये पिन कमेंट में free fire OB40 का APK लिंक दे दूंगा, आप जो है वहां से जा कर के इसे डाउनलोड कर लीजिएगा।
तो मैंने जो है यहाँ पर पहले से इसे डाउनलोड कर रखा है, तो आप जो इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। एंड डाउनलोड कर लेने के बाद अब आपको सिंपली emulator को ओपन कर लेना है। एंड ओपन कर लेने के बाद अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको ये APK का ऑप्शन मिल जाता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। एंड जहाँ पर भी आपने ये free fire गेम की APK फाइल को डाउनलोड किया था, आपको सिंपली उस APK फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। देन यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो है ये free fire गेम इंस्टॉल होने लग जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो है ये free fire गेम इंस्टॉल हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है कि आपको सिंपली यहाँ पर गेम को ओपन कर लेना है। तो चलिए फिर हम जो है यहाँ पर गेम को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो है ये गेम ओपन हो चुका है। एंड यहाँ पर जो है ये कोई भी पिंक स्क्रीन या फिर ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम नहीं आया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है garena smart emulator के अंदर free fire OB40 update को इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों आई होप कि आपको जो हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।